दोस्तों, स्वागत है आपका आप ही के चैनल में। चर्चा करेंगे, डिटेल एनालिसिस करेंगे Nifty का, क्या इंपॉर्टेंट लेवल हो सकते हैं और हम किस प्रकार से मार्केट को एंटिसिपेट कर सकते हैं उन लेवल के ब्रीच होने के बाद और मार्केट फिर हमको कहाँ पे दिख सकता है। ठीक है, तो एनालिसिस रहेगा ये नेक्स्ट वीक का, इम्पोर्टेंट वीक है, एक्सपायरी वीक है, मंथली एक्सपायरी का। ठीक है, 28 से I think 1 सितंबर तक हमारा पूरा नेक्स्ट मंडे से लेके फ्राइडे तक का वीक रहेगा। इसी में शायद आपकी मंथली एक्सपायरी भी है थर्टी फर्स्ट ऑफ अगस्त को, है ना। तो चलिए शुरू करते हैं। एजुकेशनल के पर्पज़ से ये वीडियो है, मैं अपना पर्सनल जो मेरा मत है मार्केट को लेके वो आपके साथ शेयर करता हूँ। आप अगर ट्रेड करते हैं उसके बेस पे तो आप ही अपने प्रॉफिट ऑब्लिक लॉस के जिम्मेवार होंगे। मैं कोई बाय सेल रिकमेंडेशन नहीं दे रहा हूँ आपको, ये सिर्फ और सिर्फ एज ए स्टडी पर्पज से, लर्निंग पर्पज से चीज़ें आपके साथ मैं शेयर कर रहा हूँ। ठीक है दोस्तों, चलिए आइए शुरुआत करते हैं, मज़ा आएगा आपको। देखिए ये चैनल सब काफ़ी लोगों ने दिखाया होगा, काफ़ी चीज़ें आपने कई, काफ़ी बहुत हर कोई दिखा रहा होगा। ठीक है, इसमें जो मेरा अभी मत है ये है कि एक मैं शेयर कर चुका हूँ ऑलरेडी आपके साथ, ये ऊपर से घुस के आके इसमें एंटर किया, अब ये नीचे इसके लोअर बैंड को टच करना चाहिए उन्नीस एक सौ पचास के आसपास, है ना। उन्नीस एक सौ आ जाए, उन्नीस एक सौ पचास आ जाए, वो हम देखेंगे नेक्स्ट वीक में क्या हमको देखने को मिल सकता है। टेक्निकल तो ये कहता है। और आप देखेंगे यहाँ पे जब से ये ऊपर से नीचे आ रहा है, एक करेक्टिव फेज में आ रहा है, मतलब ऐसा कोई मूव नहीं मिलेगा आपको कि ऊपर ऊपर ऊपर, फिर हल्का सा चार पाँच दिन का कंसोलिडेशन, फिर ऊपर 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 ऊपर, है ना। ऐसा कोई मूव नहीं है, इस तरीके का कोई मूव नहीं है। नीचे आया कैसे है? कबड्डी खेल खेल के, हूँ तो तेरे पाले में मेरे पाले में, तेरे पाले में मेरे पाले में, तेरे पाले में मेरे पाले में, ठीक है। एक बार पाले के बाहर भी, एक बार पाले के बाहर भी, ऊपर की तरफ, एक बार नीचे की तरफ। इसमें जो मेन चीज़ है, जो मेन आपको चीज़ ध्यान रखनी है वो है दोस्तों ये जो मैं थोड़ा बहुत मैंने आपके साथ अपने लास्ट एनालिसिस में भी शेयर किया था, है ना, ध्यान से समझिएगा। ये जो फ्राइडे गया है, इस, इस कैंडल को फिलहाल के लिए भूल जाइए आप, ठीक है। और ये अगर आप दिन देखेंगे, ये अगर आप दिन देखेंगे तो इन दिन में क्या दिखेगा आपको, एक ये रेड कैंडल है, एक ये रेड कैंडल है, एक ये रेड कैंडल है, बट कोई भी रेड कैंडल ऐसी नहीं है जो मैंने ये रेड कलर की लाइन खींची है, मतलब कह लीजिए कि उन्नीस तीन सौ पचास के नीचे हमें जिसकी क्लोजिंग मिली हो।
इस ये चीज क्या दिखाती है, ये चीज क्या दिखाती है कि भैया जब जब मार्केट यहाँ पे आया है, जब जब मार्केट इस जोन में आया है, मतलब कि उन्नीस दो सौ पचास से लेके उन्नीस तीन सौ पचास, कुछ बड़े हाथ ऐसे आए हैं जिन्होंने मार्केट को बाय किया है, जिन्होंने मार्केट को बाय किया है। कोई भी क्लोजिंग उन्नीस तीन सौ पचास के नीचे नहीं होने दी है। अब इस फ्राइडे को हमको देखने को क्या मिला, एक रेड कैंडल हमको देखने को मिली जिसकी क्लोजिंग उन्नीस तीन सौ के नीचे है, है इस जोन के अंदर। ये जो जोन है, है क्लोजिंग इस जोन के अंदर। जोन क्या है, उन्नीस दो सौ पचास से लेके उन्नीस तीन सौ पचास। बट ये वीकनेस का साइन है, है ना। वीडियो समझ में आ रही हो तो लाइक का बटन जरूर दबाइएगा। मतलब चार्ट बोल क्या रहा है, चार्ट आपको कह क्या रहा है, ठीक है। दूसरा क्या है, दूसरा भैया ये कैंडल बनी है फ्राइडे को। फ्राइडे की कैंडल क्या करती है, फ्राइडे की कैंडल, एक वीडियो बनाऊंगा दोस्तों मैं, मेरे को नहीं लगता यूट्यूब में कहीं होगी कि क्लोजिंग क्या कहती है, मार्केट की क्लोजिंग क्या बोलती है, मार्केट की ओपनिंग क्या बोलती है। बहुत कुछ अंदाज़ा लगा सकते हैं आप कि मार्केट की क्लोजिंग कहाँ हो रही है, मार्केट की ओपनिंग कहाँ हो रही है, ठीक है। एक वीडियो आएगी इसके ऊपर। हाँ, फ्राइडे हम जिस चीज़ के लिए वीडियो बना रहा हूँ मैं उसको शुरू, उसको कंटिन्यू रखते हैं, रेज्यूम करते हैं। फ्राइडे की जो कैंडल है, ये फ्राइडे की कैंडल क्या करती है, बेसिकली आपकी जो पूरे वीक का जो मूव चल रहा है मंडे से लेके फ्राइडे का, उसको कंप्लीट करती है, है ना। तभी आपने फ्राइडे को कभी-कभी देखा होगा मंडे से लेके थर्सडे तक जो ट्रेंड होता है वो एकदम चेंज हो जाता है। ये फ्राइडे को आपको बहुत देखा होगा, ठीक है। वो इसलिए होता है क्योंकि वीकली कैंडल को उनको एडजस्ट करना पड़ता है। अब यहाँ पे आप देखिए वीकली कैंडल क्या बोल रही है, ये है वीकली कैंडल। तो वीकली कैंडल ने क्या क्या दिखाया है, ट्रेंड को कंटिन्यू रखा है। और ऐसा आपको बहुत रेयर मिलेगा, एक दो तीन चार पाँच, पाँच रेड कैंडल मिली होंगी with lower closing, lower low closing, ठीक है। इस चीज़ को थोड़ा सा समझिए, आप पीछे के चार्ट खोल के देखिए, ये सिनेरियो आपको बहुत कम मिलेगा, बहुत कम, ठीक है। देखिए यहाँ तो है ही नहीं, दो हज़ार बीस और यहाँ दो हज़ार तेईस चल रहा है, यहाँ ज़रूर है एक दो तीन, ना भैया यहाँ भी नहीं है। <laughs> साढ़े सात हज़ार पॉइंट की गिरावट में भी ये सीन सिनेरियो नहीं है। देखिए आप, मार्केट कहाँ गिरा था? मार्केट गिरा था ये बारह हज़ार चार सौ तीस और ये सेवन फाइव डबल वन का लो। अच्छा, एक ये कैंडल गिन सकते हैं आप, एक दो तीन चार पाँच, तो एक लोअर लो बनता हुआ दिखा, बट कैंडल फॉर्मेशन क्या थी? ग्रीन थी। तो ये पांच जो कंटिन्यूस रेड कैंडल है with lower low, with lower low, ये हमको अभी देखने को मिली है पिछले चार साल में। हालांकि गिरावट कोई इतनी सिग्निफिकेंट नहीं है कि आप कह देंगे और कुछ गिर गया, मात्र ऊपर से छह सौ सवा छह सौ पॉइंट तो डाउन है। रीज़न इसका क्या है जो मैंने आपको भी समझाया, रीज़न क्या है कि कोई ऐसी गिरावट नहीं है, है ना, जिस प्रकार से थी। गिरावट कैसी है? ऊपर नीचे ऊपर नीचे ऊपर नीचे ऊपर नीचे ऊपर नीचे। तो अब ये हमको बोल क्या रहा है कि भाई नेक्स्ट वीक आप समझ क्या रहे हैं, जो नेक्स्ट वीक आपका अट्ठाईस अगस्त से चालू होने वाला है, मंडे से चालू होने वाला है, उसको आप लोग समझ क्या रहे हैं। देखिए ये पूरे चार्ट को आप इस प्रकार से रीड कीजिए, ठीक है। ये रेड लाइन तो खींचे देना, खींच खींचे रहने देना भाई, इसके ऊपर बनेगा आपका बाय। अब मैं क्लोजिंग बेसिस की आपसे बात कर रहा हूँ। उन्नीस तीन सौ कहाँ है, ये रहा, ठीक है। कलर थोड़ा सा ठीक कर लेते हैं ताकि दिखे भी, यही ठीक है। अभी ये इस ये जो जोन है, ठीक है, ये जो जोन है इसमें नीचे है उन्नीस तीन सौ, ऊपर है उन्नीस पाँच सौ, ठीक है, उन्नीस पाँच सौ। ये है धरती लोक, ठीक है। ये जो जोन है ये आपका धरती लोक है, मतलब जहाँ पे प्राणी रहते हैं। इसके ऊपर है स्वर्ग लोक और नीचे है पाताल लोक। इसके नीचे सीधा ब्रेक अट्ठारह आठ सौ से लेके अट्ठारह नौ सौ के बीच में है, या आप कह लीजिए अट्ठारह नौ सौ के आसपास है। इससे पहले तो कोई ब्रेक नहीं है। यहाँ भी हम एक लाइन खींच देते हैं।
ये रहा, है ना दोस्तों। तो चार्ट को जरा अब देखिए आप, अब ये जो ऊपर गया है इसमें एक गैप तो ये यहाँ छोड़ के गया है, एक गैप ये यहाँ छोड़ के गया है, ठीक है। ये है उन्नीस दो सौ और यहाँ तो ये अट्ठारह आठ सौ के आसपास है, ठीक है। इसने जो ये ब्रेकआउट दिया था ये गैप के साथ ही दिया था ब्रेकआउट, ऑल टाइम ATH का जो ब्रेकआउट दिया था वो गैप के साथ दिया था। अब अगर ये इस जोन के नीचे ही रहता है, जो मैंने धरती लोक को मार्क किया है, उन्नीस तीन सौ का इसका बॉटम है, उन्नीस पाँच सौ का इसका टॉप है, इसको मत काउंट कीजिए, बाहर खुला बस नीचे आ गया, इसके ऊपर क्लोजिंग ज़रूरी है। जब ये उन्नीस पाँच सौ के ऊपर क्लोज कर देगा ग्रीन कैंडल के साथ, ये याद रखिएगा, क्लोज करेगा ग्रीन कैंडल के साथ, तो समझ लीजिए स्वर्ग लोक की तैयारी हो गई है। चला फिर ये, ठीक है, फिर ये ऊपर की तरफ चला, इसी बीच में रहेगा तो फिर भैया ये हुतु तु तु कबड्डी ही खेलता रहेगा, एक बार ऊपर एक बार नीचे। बट अगर ये उन्नीस तीन सौ के नीचे ही रहता है तो फिर ये टारगेट है अट्ठारह हजार नौ सौ। फिलहाल हमको मार्केट ये बोल रहा है, ठीक है। पहली कैंडल हमें बहुत एक ब्रेकडाउन टाइप मिली है अब तक की, तो इसमें आप देख लीजिए यहाँ आया फिर ऊपर भाग गया, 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 ठीक है। तो ट्रेडिंग अगर मार्केट की, ट्रेडिंग अगर मार्केट की मंडे 28 अगस्त को उन्नीस तीन सौ के नीचे ही होती है तो be on sell side, be on sell side. Target आपके उन्नीस एक सौ पचास, उन्नीस हजार और अट्ठारह हजार नौ सौ, ये तीन टारगेट है, उन्नीस तीन सौ, ठीक है। अब समझिए इसमें क्या-क्या इंडिकेशन आपको लेनी है। अगर कोई क्लोजिंग मंडे को मार्केट खुला, नीचे खुला, ऊपर खुला, वो घुस के उन्नीस तीन सौ के ऊपर क्लोज कर देता है, मार्केट घुस के उन्नीस तीन सौ के ऊपर क्लोज कर देता है, तो फिर से वो इसी कंसोलिडेशन जोन में फंस जाएगा। ना तो वो ऊपर का रहेगा ना वो नीचे का रहेगा। उसमें होगा क्या, इस एरिया में आ जाएगी बाइंग, जो मैंने आपके साथ डिस्कस किया है, ठीक है, और इस एरिया में जाते ही आ जाएगी सेलिंग।
अब ये कंटिन्यू रह सकता है फिर मंडे से लेके फ्राइडे तक, या कह लीजिए आप थर्सडे तक, जो भी एक्सपायरी तक ड्रामा इनको करना है। हालांकि मुझे लगता नहीं है, वॉलेटाइल होना चाहिए मूव, वॉलेटाइल। अगर तेज़ी भी होनी है तो फाड़ के हो जाएगी, मंदी भी होनी है तो फिर वो नीचे उन्नीस हज़ार की तरफ चली जाएगी। फिलहाल तो चार्ट ये बोल रहा है, ठीक है। तो कॉल बुल जो है उनका कॉल कैरी करने का नंबर वही है जो मैं पिछले दस दिन से बोलता आ रहा हूँ। जब तक उन्नीस पाँच सौ पच्चीस थोड़ा और सेफ साइड हो जाइए, इसके ऊपर क्लोज ना करें ग्रीन कैंडल के साथ। आप घर में बी टी एस टी ना लेके जाएं, कॉल कैरी पुट कैरी करके ना जाएं, बिल्कुल कोई किसी प्रकार की पुट कैरी नहीं करनी है। ये बुल्स के लिए एक परामर्श है, उनको सजेशन है उनको, ठीक है। परामर्श तो नहीं बोल सकते, क्या बोलते हैं, सलाह, सलाह, सलाह। परामर्श तो ज्ञानी बड़े विद्वानी और भगवान देते हैं शायद। अगर क्लोजिंग मार्केट की उन्नीस तीन सौ के नीचे रहती है तो घर आप पुट कैरी करके जाइए, पुट कैरी करके जाइए मतलब एस टी बी टी होके जाइए, पोजिशनल बेसिस। पोजिशनल बेसिस का मतलब ये होता है कम से कम आपने मंथली एक्सपायरी ले रखी है, सितंबर मंथ की मंथली एक्सपायरी, नहीं तो फ्यूचर में शॉर्ट करके जाइए एक एसएल लेके। अब मैं थोड़ा सा आपको और आसान कर देता हूँ, ठीक है, और चीज़ें आसान कर देता हूँ। जो सेल रहना चाहता है, जो सेल रहना चाहता है, जो पोजिशनल मार्केट को शॉर्ट करना चाहता है, उसका एसएल है एनी सॉरी उन्नीस चार सौ पचास का लेवल अगर ब्रीच हो जाता है, उन्नीस चार सौ पचास का लेवल अगर ब्रीच हो जाता है, मैं क्लोजिंग क्लोजिंग ये सब बात नहीं कर रहा हूँ, ब्रीच हो जाता है, आप शॉर्ट से एग्जिट कर लीजिए, ठीक है, शॉर्ट से एग्जिट मार दीजिए, फिर रिकमेंडेशन नहीं है। ये ब्रीच होता है, दोबारा मार्केट आके इसी, इसी रेखा के नीचे क्लोज कर देती है, तो आप तब दोबारा शॉर्ट कर सकते हैं मार्केट को, नहीं तो शॉर्ट नहीं करना है, नहीं तो शॉर्ट नहीं करना है, ठीक है। बहुत लोग पूछ रहे थे इसलिए मैंने छोटा सा ये पिछले एक मिनट में आपको बता दिया। कुल मिला के इसके बीच में मार्केट है, वो कहीं का नहीं है, है ना। इसके ऊपर है तो तेजड़िया है बीस हज़ार एक सौ, इसके नीचे ही है उन्नीस तीन सौ, तो अट्ठारह हज़ार नौ सौ, बस सिंपल है। और ये लो तो टूटेगा, आपको पता है कितना बना है, उन्नीस दो सौ तीस। ये यहाँ पे भी ब्रेक इसने इसलिए देखिए यहाँ तक आया था तो क्या गैप नहीं फिल कर सकता था? कर सकता था। इसका रीज़न है, इसका रीज़न ये है, वीकली चार्ट पे जाइए आप, वीकली चार्ट पे दिखेगा आपको, ठीक है। वीकली चार्ट में इस कैंडल का लो चेक करिए आप, ये दिख रहा है ना आपको एक ऊपर से शूटिंग स्टार, पर ग्रीन कलर का शूटिंग स्टार है, ये दिख रहा है आपको। तो इसका लो चेक करिए, इधर देखने को मिलेगा उन्नीस दो सौ चौंतीस, ठीक है। इसलिए इसने बस जस्ट इसी को मैच किया है। अब ये, ये वाला चार्ट जो है इससे इतने पिछले के चार्ट से कनेक्टेड नहीं है, ठीक है। ये गैप है, वीकली चार्ट पे गैप है, तो यहाँ तक इसके आने के बहुत बहुत चांसेस हैं। और एक हमें ऐसी कैंडल मिल सकती है कि भाई नीचे जाके हमें लो देखने को मिले, फिर एक ऊपर की तरफ कैंडल देखने को मिल जाए। चलिए उसकी बात बाद में करेंगे, बहुत पुरानी बात है। कुल मिला के मैंने आपको चीज़ें जो है समझा दी है कि आपको मार्केट को देखना कैसे है और मार्केट में पिछले वीक में हमें क्या देखने को मिला है जो कि पिछले की चीज़ों में नहीं देखने को मिल रहा था, ठीक है दोस्तों। तो दो चीज़ें जो आपको हेल्प कर सकती है मैं आपके साथ शेयर कर देता हूँ। नाइन टू टू नाइन ये लेवल ज़रूर ब्रीच होगा, मतलब कि कोई राइज आता है तो वो सेल ही करना है नीचे की तरफ, और अगर तेज़ी होती है तो उन्नीस पाँच सौ के ऊपर क्लोज होना ज़रूरी है, ठीक है। अगर ये लेवल सुबह मॉर्निंग में ही ब्रीक ब्रीच हो जाता है, फिर क्लोजिंग उन्नीस तीन सौ के ऊपर हो जाती है तो गड़बड़ है। इस चीज़ को थोड़ा दिमाग में रखिएगा, ठीक है। अगर मॉर्निंग में ही लेवल ब्रीच हो जाता है और फिर क्लोजिंग उन्नीस तीन सौ के ऊपर आ जाती है, है ना, तो शॉर्ट को एग्जिट करना है तब भी, तब भी शॉर्ट को एग्जिट मार दीजिएगा, ठीक है। चलिए, थैंक यू वेरी मच.